नमस्कार दोस्तों, double stroke free hand writing का ये दूसरा वीडियो है। इस सीरीज़ में मैं वर्ड्स लिख कर दिखा रहा हूँ इंग्लिश के बोल्ड अक्षर में, और इसमें मैं वर्ड्स इसलिए लिख कर दिखा रहा हूँ क्योंकि वर्ड्स लिखते समय जो अक्षरों का जो मैनेजमेंट होता है, यानी कि साइज, स्पेस, इसको किस तरह से मैनेज किया जाता है, ये वर्ड्स से ही पता चलता है। अल्फ़ाबेट अगर मैं लिख कर दिखाऊंगा तो पता नहीं चलेगा। अल्फ़ाबेट का वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, उसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ मैं डेक्सी लिख रहा हूँ, तो पहले डी लिखूँगा यहाँ पर। तो जैसा कि सीधा लकीर खींचना है किस तरह से, ये मैंने रोज़ वाला वीडियो में बताया था, तो उसी तरह से यहाँ पर मैं डी के लिए सीधा लकीर खींच रहा हूँ। और इसका मोटाई खड़ी लकीर का आर के बराबर ही मैं रखने का प्रयास कर रहा हूँ। और उसके बाद ये जो बाएं से दाएं वाला है, इसको इतना ही खींचना है। इसके बाद पिछले वीडियो में हमने इसका मेजरमेंट लिया था तीन इंच, तो उतना ही तीन इंच हमें इसको मेजर करना है। ये तीन इंच में ही लिखाएगा। तो यहाँ पर ये मैंने मार्क कर लिया है, ब्रश से भी मार्क कर लूँ ताकि ये अच्छी तरह से नज़र आए। उसके बाद उतना ही बड़ा तीन इंच के बराबर ही ये गोलाई हमें बनाना है डी का। उसके बाद इसका जो मोटाई है उसको ध्यान में रखते हुए और अंदर का जो सफ़ेद वाला भाग है उसका फिनिशिंग को ध्यान में रखते हुए हमें इसको करना है। तो इस तरह से ये डी हो गया है। इसका जो साइज और मोटाई है उसको बाद में भी आप मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद ए लिखना है, तो सबसे नज़दीकी पॉइंट में गैप देखेंगे तो ए ऊपर की ओर पतला होता है, नीचे की ओर चौड़ा होता है। और दूसरा बात है कि ये तीन इंच है डी, आर भी तीन इंच है, ओ भी तीन इंच है, एस भी तीन इंच है, ई अढ़ाई इंच है। ई को छोटा लिखना पड़ता है, लेकिन ए को हमें बड़ा लिखना पड़ता है। तो ए को थोड़ा सा बड़ा करेंगे, कितना, चार इंच। तो जो सबसे नज़दीकी पॉइंट ये है, यहाँ पर गैप को हम लोग ये करेंगे और यहाँ पर मार्क करेंगे। एक पॉइंट यहाँ मैं लगा दूंगा, गैप को थोड़ा सा फिर से देख लेते हैं, ये है तो यहाँ एक पॉइंट लगा देते हैं। अब यहाँ पॉइंट मैंने लगा दिया है। अब इसका मैं मेजरमेंट लूँगा चार इंच। तो ये मैं मेजरमेंट लिख ले रहा हूँ, थोड़ा सा ये वीडियो छिप गया है नीचे की ओर, तो मैं यहाँ पर चार इंच पर मार्क कर रहा हूँ। उसके बाद चार इंच का आधा क्या कितना होता है, दो इंच। दो इंच का बीच में जो सेंटर है उसको मैं अनुमान से ऊपर की ओर यहाँ पर दो इंच का सीध में यहाँ पर मैं मार्क कर रहा हूँ। ठीक है, ये तो ए का साइज हमने डिसाइड कर लिया है। अब यहाँ से हमको इसका इस और का डंडी को खींचना है।
और दाहिनी ओर का डंडी भी पॉइंट के इस ओर से हमको खींचना है। ध्यान रहे ये एकदम सीधा खड़ा हुआ होना चाहिए, ए का जो झोपड़ी जैसा जो बन रहा है वो सीधा होना चाहिए। दूसरी बात है, आप अंदर वाला जो वाइट गैप है उसका भी एरो को ध्यान में रखते हुए आप इसको सीधा कर सकते हैं। अगर कोई भी एक डंडी अगर थोड़ा सा दाएं बाएं खिसक जाता है तो ये फिर ए का तिरछा होने का संभावना बढ़ जाता है, जिससे कि आपका शब्द का खूबसूरती थोड़ा सा कम हो सकता है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि ऊपर की ओर मैंने पतला किया हुआ, नीचे की ओर लाइनिंग को मोटा कर रहा हूँ। तो ऐसा कर सकते हैं और सीधा भी कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये सीधा खड़ा हुआ होना चाहिए। ये जो आप एरो देख रहे हैं, ए का अंदर का सफ़ेद भाग जो एरो जैसा दिख रहा है, उससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि ए सीधा है कि नहीं। वो एरो अगर सीधा रहेगा तो ए सीधा होगा। तो इस तरह से ए को आप सीधा लिख सकते हैं अच्छी तरह से। आप थोड़ा सा इसमें आपका मेहनत लगता है और मेरा सलाह यही है कि कभी भी ए और एक्स ये सब मैं अभी तो free hand में लिख रहा हूँ, तो ये सब लिखते समय आप धागा से लाइनिंग कर लें तो ज़्यादा बेहतर रहता है। इसमें आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, अन्यथा आप अगर free hand इस तरह से लिखना चाहेंगे तो फिर बहुत समय लगता है। जैसे कि ये देखिए, इसको हमको मिटाना पड़ रहा है क्योंकि ये लाइनिंग थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि मोटा हो गया है। तो इस तरह का दिक्कत आपको आ सकता है, इसलिए आप लाइनिंग कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। Free hand तो खैर डी आर ओ ये सब free hand लिखना ही है, लेकिन ए एक्स और वाई ये सब जो मैं free hand में अभी लिखने वाला हूँ तो उसको लिए लाइनिंग कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद मैं एक्स लिखने वाला हूँ, तो एक्स का जो ये नीचे वाला डंडी है आके ए का इस डंडी से मिल जाएगा और ऊपर में थोड़ा गैप रहेगा, इसलिए इसको मैं लाइनिंग कर रहा हूँ ताकि शुरुआत कर सकूँ ऊपर की ओर से। तो ऊपर से जब हम शुरुआत करेंगे तो इसका हमको साइज़ हमने अभी लिया नहीं है, तो साइज़ के लिए यहाँ पर थोड़ा सा मेजरमेंट इसका भी लेना होगा। चार इंच ये भी रहेगा, तो इधर में मैंने मेजरमेंट ले लिया है, मैंने पॉइंट लगाया है, थोड़ा सा दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ से हमको ये उस पॉइंट में आके मिला देना है। अब इस पॉइंट के सीध के बराबर ही दूसरा डंडी ऊपर की ओर से लेना होगा। तो ये पहले मैंने लाइनिंग कर लिया है। तो इस तरह से एक्स को आप स्क्वायर बनाकर पहले एक आयत जैसे कहते हैं वैसा बनाकर आप एक्स को अच्छी तरह से लिख सकते हैं। और free hand में भी आपको सपोर्ट लेना ही पड़ेगा, अन्यथा नहीं होगा। डायरेक्ट लिखेंगे तो बहुत मेहनत करना पड़ेगा और कुछ ना कुछ गड़बड़ होगा, दिखने में अच्छा नहीं लगेगा, फिर मेहनत में आपका पानी फिर जाएगा। इसलिए एक्स को और ए को मार्किंग करके ही लिखें तो ज़्यादा बेहतर है। free hand लिखने का प्रयास अगर बहुत अच्छा हैबिट है तो लिख सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन मेरा सलाह यही है कि आप इसको पहले मार्किंग करके ही लिखें। तो यहाँ पर भी ध्यान देना है, ऊपर में एक वाइट भाग जो एरो जैसा लग रहा है वो नीचे की ओर मुँह किया हुआ है और नीचे का एरो उसको कोशिश करें कि बराबर रखें। दूसरा चीज़, वो एक सीध में सीधा खड़ा हुआ होना चाहिए, एक सीध में होना चाहिए वो एरो सफ़ेद भाग। इसके बाद जो दोनों एक्स का दोनों डंडी जहाँ मिल रहा है वहाँ देखिए बाएँ की ओर से भी एक सफ़ेद भाग का एरो बना है और दाहिने की ओर से भी सफ़ेद भाग का एक एरो बना है, तो वो भी आपस में जब मिलते हैं तो वो एक सीध में होना चाहिए। इस चीज़ को ध्यान में रखना है एक्स में। तो ये हो गया एक्स का फंडा। ये थोड़ा देखिए इस तरह से, ये थोड़ा सा मोटा मुझे लग रहा था, इसको फिर मैंने मिटाया है। तो free hand में ये दिक्कत होता है थोड़ा सा। तो आप देख रहे हैं ए आकर ए और एक्स का जो नीचे वाला भाग है आपस में मिल गया है, पूरा सटा भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ऊपर में उसका गैप ज़्यादा है। तो ये एक्स हो गया है। अब वाई में भी वही है, ए एक्स और वाई का जो साइज है वो चार इंच ही मुझे रखना होगा। ये देखिए वाई भी इस तरह से ऊपर की ओर तिरछा होता है, चौड़ा होता है, तो ये चार इंच है, तो यहाँ पर मैं चार इंच लूँगा और ऊपर की ओर एकदम सटा कर लेना है क्योंकि नीचे की ओर गैप इसका ज़्यादा हो जाएगा। अगर आर आर ओ के बीच जो गैप है उसको मैं अगर मेंटेन रखूँगा तो फिर ये ज़्यादा दूर हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर आपको वो गैप यहाँ पर मेंटेन नहीं करना है, यहाँ पर सटा कर लिखना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने तीन फिर से लिया है, तीन पॉइंट, ये यहाँ से चार इंच जो मैंने मेजरमेंट लिया ला कर यहाँ पर इस पॉइंट में मिला दिया, सेंटर वाला पॉइंट है नीचे में। उसके बाद यहाँ से और यहाँ से देखिए इसको भी सीधा रखना है। वाइट भाग का भाग को देखिए एरो नीचे की ओर एरो बना है और ये आधा से अधिक मैंने लिया है क्योंकि जब सीधा डंडी को लगाऊंगा तो थोड़ा ऊपर से मुझे लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे ध्यान देने वाला बात है कि ए एक्स और वाई, इसका देखिए ए और एक्स का नीचे वाला पॉइंट आपस में मिल गया है, थोड़ा सा मैंने नहीं मिलाया है, आप मिला भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर में फिर उसके बाद वाई का साथ में वही चीज़ किया गया है, जबकि आर जो रोज़ मैंने लिखा है आर के आर ओ के बीच में जो गैप है उसमें वो थोड़ा ज़्यादा है और इसको एकदम कम रखना है क्योंकि नीचे की और एक्स और वाई का नीचे में कितना गैप है आप देख सकते हैं। तो इस चीज़ को कवर करने के लिए उसको सटाना पड़ता है।
तो ये मैंने डेक्सी लगभग लिख लिया है, लेकिन इसमें अभी भी फिनिशिंग करने की आवश्यकता है बहुत सारा, तो उसको मैं अपने हिसाब से मैं कर लूँगा। फिर भी थोड़ा सा मैं यहाँ TIPS दे दे रहा हूँ कि देखिए ये थोड़ा सा इस ओर लग रहा है कि झुका हुआ है दाहिने की ओर, तो उसको सीधा करना है तो ये लकीर को थोड़ा सा इस ओर निकालना पड़ेगा। तो ये ट्रिक है। और इस और अंदर वाला लकीर ये को थोड़ा सा इधर बढ़ाएंगे भी तो हो सकता है। अगर बाईं ओर झुक जाता है तो दाहिनी ओर का लकीर को हमको थोड़ा सा बाहर निकालना पड़ेगा। तो ये सब ट्रिक है। इसके बाद अगर कुछ फिनिशिंग करना है तो आप बेस कलर ले लें इस तरह से। ये मैंने बेस कलर ले लिया है। कहीं कहीं कलर अगर निकल गया है तो बेस कलर से आप उसको मैनेज कर सकते हैं। ये मैंने बेस कलर लिया है, देखिए ब्रश में वाइट डिस्टेम्पर है ये। तो जहाँ कहीं भी थोड़ा सा आड़ा तिरछा लगता है उसको आप इस तरह से बेस कलर से भी मैनेज कर सकते हैं। तो इस तरह से ये लगभग कंप्लीट है मेरा वीडियो, लेकिन इसमें कुछ कुछ फिनिशिंग थोड़ा सा रह जाता है, तो उसको आप समय निकाल कर अच्छी तरह से। हालांकि ये, ये सब राइटिंग आपको ऐसे दीवार में कुछ जल्दबाजी में अगर कर रहे हैं तो उतना फिनिशिंग करने की आवश्यकता नहीं है। दूर से उसका जो साइज है उसको मेंटेन करेंगे और जो इसका खड़ा होने का जो पोजीशन है सीधा होना चाहिए, उस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, गैप को थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। उसके बाद फिनिशिंग में उतना ध्यान नहीं, नहीं भी देंगे तो चलेगा। लेकिन कोई दुकान का बोर्ड वगैरह नाम वगैरह लिख रहे हैं तो उसमें आपको इस तरह से फिनिशिंग करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको बेस कलर से भी कुछ निकला हुआ भाग को वहाँ पर छिपा सकते हैं। तो ये कंप्लीट है मेरा वीडियो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। इस तरह से और भी मैं वीडियो बनाऊंगा या नहीं बनाऊंगा इस बारे में कमेंट्स करें दूसरे भी शब्द लिखने के लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।